अग्याट में आपका स्वागत है हम लोग समानी विज्ञान के स्रिंख्ला को कंटिन्यूव करते हैं यह समानीव जो स्रिंख्ला है जिसमें हम लोगोंने 1500 से लगभग 2000 प्रश्णों की जो है ना बात करी थी कि लगभग प्रश्ण को मिलेंगे लगबग सारे प्रश्ण को मिलाकर शंख्या आपको 2000 के आसपास होगी आप लोग देख सकते हैं यह सारे के सारे प्रश्ण आपको पुछे जाने के संभावना बहुत ज्यादा है इसलिए हम लोग आपके सामने ऐसे प्रश्णों की स्रिंख्वा लेकर आए हैं जो कि आगे आने वाले सभी प्रतियोगी परिक्षाओं के पॉइंट व्यूसे बहु से पहले प्रिक याद कर लेजिए पैजानी हर पी नाला इससे क्या बता है आपको रंगू का खरम याद करने में सुझ्धा हो दिए बहुत सारे डॉट से इससे क्लिए हो जाते हैं इंग्रेजी वाले विल्ग्योर आप याद कर शक्ते हैं तो यह जो है आपको हमने क्या ब हो का जो है आपको क्रम है अब इसकी बात जो है अंग्रेजी में करेंगे तो वीफ वाइले इंडिवो ब्लू ग्रीन एलो औरेंज और रेड इस तरह से जो है ना आपको हिंदी माध्यम और नीचे वाला वियाद कर लें और इंग्लिस मीडियम से जो स्टुडेंट्स हैं व नीला फिर हरा और उसके बाद क्या आना चाहिए पिला आए उसके बाद जो है नारंग फिर लाल तो नीला और हरा के बाद बैगनी आजा रहा है इधर की और आजा रहा है इसलिए आपको यह क्या हो जाता है गलत बैगनी हरा नीला बैगनी के बाद हरा और फिर नीला फिर स सही क्रम नहीं है और निला पिला हरा नीला पिला और हरा अर फिर से पीछे के वाद बीच में नीला के बार ना चाहिए तब पिला ना चाहिए यह भी सही गलत हो जाता है तो हमारे पास सही उतर क्या हो जाएगा उक्सेट Uhh इसके पर पिला आप लोग देख सकते हैं नियला खरा और उसके बाद फिला जब इस तरह की question आए तो जल्दी से जो है आप लोग एक्जाम में इसको पुरत रख में लिखने से जो है आपको जल्दी से निकालने में सुग्दा होती है ऐसे सोचने में कोड़ सा वक्त लग जा बहुती सोट्रिक ए, बैंजानिहा, पिनाला और अंग्रेजी, मिट्यम में आपको वाले आपने देज़े से भियाद कर सकता हुकूता है अपको प्रकास जो होता है उस प्रकास लाइट को प्रिच्म के धरूप दुब पास कराते हैं प्रिजम से उकर जब प्रकास को पास कराया जाता है तो वो प्रकास साथ रंगों में विवक्त हो जाता है इसी खटना को हम लोग 1.2.6 के नाम से जाते हैं प्रकास का 1.2.6 के दौरा समभव है प्रिजम के दौरा बच्पन में आप लोगों ने एक्सपेरिमेंट किया भी प्रकास को 1.6 के दौरा समभव है जम प्रकास कि लाइट को प्रिजम के ठूरू प्रास कराया जाता है तो वो लाइट आपको सात्रंबों में विवक्त हो जाती है और वह सात 네, को आपके सामने दिखाया इंदरधनुस के दोनों सीमानत वर्न पत्थ मत्लाित के अंत में सूरू और अंत में जो दोनों छोर पे आप को लई-ट उनका विद्रधन उसके दोनों वर्ण पट होते हैं वो क्या होते हैं तो हमने अभी देखा बैजानी हा पिनाला इस सब्सक्राइब आपको इस सब्सक्राइब 25 है तो शब्सक्राइब और लाल को लाल का स्पेक्ट्रम दिखने को मिलेगा लाल को स्पेक्ट्रम इसे मुझे किलते हैं और unasusa चुछ न से विछ अगरण को मुधा गैं दोबर पराफ है टोफ देवाइं निकाई देगा है 大ता भार्य के बिप्रित दिसा में खुशा होता है तो आपको begore मिसमें जब भाष में सुरई होगा तो आपको दोइदर ऑर उसे जो है работать प्रोह में दिखाई देगा हमघो से 12 वजे तो 13 वजे जो है ना आको सूर्य, जो है ना हमारे सीर के सीधा उपर होता है इसलिए आपको इंद्र धनुस आपको 12 वजे दोपर के दिखाई देगा ही दिखाई दोपर 12 बजे सुर्य जो है आपको हमारे सीर के सीधा उपर होता है इसलिए आपको इंद्र धनुस नहीं दिखाई देगा क्योंकि आपको जो इंद्र धनुस है वो सुर्य के विपरित दिशा में दिखाई देता है ठीक है जब सुर्य पुर्व की और होगा मतलब सुबह के समय आपको पसिम के और दिखाई देगा और दोपर के बाद मतलब साम के समय आपको सुरे पुर्व की और दिखाई देगा क्योंकि इंद्रधनोस सुरे के विपरित दिशा में दिखाई देता है हमारे पस जल में वायू का बुल्बूला जिसकी भाती बेवार करेगा वो आपको ओतल लेंस है ओतल लेंस जो है न जल में जो वायू का बुलबुला होगा किसमें? जल में जो वायू का बुलबुला होगा वो आपको ओतल लेंस की तरह विहाइब करेगा जल में जो वायू का बुलबुला होगा वो आपको किसके तरह विहाइब करेगा ओतल लेंज की तरह विहाइब करता है ठीक है वाईव का बुल्भूला जो जल में होगा वो ओतल लेंज की तरह विहाइब करता है हमारे पस अगला क्वेस्टन है जल के अंदर वाइब का गुलबूला बेवार करता है, फिर से सेम प्रेशन, और लेंज को ही अपसारी लेंज के नाम से जाना जाता है, और अभिसारी लेंज को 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 अभिसा जो है ना आपको ये सारी जो आपको तो प्रकास के किरने जो हैं, आपको इस lens के थुरू जैसे पास करा जाता है, वो क्या हो जाती है आपको? ये आपको converge हो जाती है, एक जगह जो है ना आपको, अभिसारी और अपसारी. यह एक जगह जब सुरी की किरनों को पास कराया जाता है इस लेंज से तो आपको एक जगह जगह क्या हो जाती है अभी सरीत हो जाती है, कनवर्ज हो जाती है इसलिए इसको कनवर्जिंग लेंज कहा जाता है अभिसारी लेंस कहा जाता है और जो ओतर लेंस होता है उसको डाइवर्जिंग लेंस कहा जाता है क्या कहा जाता है डाइवर्जिंग लेंस और डाइवर्जिंग लेंस मतलब आपको हिंदी में इसको अपसारी बोलते हैं अपसारी जब परकास की कुर्मों को उसके फ्रोपास कराया जाता है तो वो क्या हो जाती है किरमें आपको फैल जाती है अपसरीत हो जाती है डाइवर्ज हो जाती है इस लिए इसको अपसारी लेंस कहा जाता है तो जल के अंदर जो है न वायू का पुनपुला कैसा बेवार करता है अपसारी लेंस जैसा बेवार करता है जल के अं हमारे पस अगला प्रश्न है किसी व्यक्ति का पूरा प्रज़ भीम देखने के लिए आपको सम्तल दर्पन की नियुनतम उचाई होनी चाहिए तो आपको अगर मानलो कि यह सम्तल दर्पन है आपके सामने ठीक है तो उस शम्तल दर्पन में हमारा पूरा इमेज देखना है आपको आपका पूरा इमेज देखना है तो सम्तल दर्पन का जो आपको उंचाई होना चाहिए वो सम्तल दर्पन व्यक्ति के उंचाई का आधा होना चाहिए कम से कम कितना होना चाहिए आपको आधा होना चाहिए कम से कम तभी अगर मानने जिए कि आप 5 फुट के हैं, कितने हैं, 5 फीट के हैं, तो आपको पूरा उमेज आपका पूरा इमेज दिखना है, तो समतल में पर कितना फुट का होना चाहिए, ठाइब पर होना चाहिए, अगर आप छे फुट के हैं तो आपको जो है समकल दर प्ण की इंचाई कम से कम कितनी तरी फुट होने चाहिए मतलब व्यक्ति के ओंचाई की आधा होनी चाहिए कम से कम तुभी उसका पूरा का पूरा प्रति प्यूंट दिखेगा तो हमारे पास प्रस्न यह तरहा कि पूरा पर्थी पीम्ड देखने के लिए समतल दर्पन के नियूनितम हुझाई कितनी होनी चाहिए तो ब्यक्ति के उचाई के बराबर नहीं, ब्यक्ति के उचाई का आधा यही हो जागा हमारे पास सही उतर समतल दर्पन की वकरता तिरिज्या क्या होती है, समतल दर्पन की वकरता तिरिज्या आपको अनन्त होती है, ठीक है, रेडियस ऑफ करवेचर जो समतल दर्पन का होता है, प्लेन मिरर का जो रेडियस ऑफ करवेचर होता है, वो इंफाइनाइट होता है, अनन्त होता है, ठीक है और हमने ये भी कल पर बात करेंगी जब दो प्लेन मिरर को आपस मैं पैरलेल रख दिया जाता है तो उसका में इमेज आपको क्या बंता है आपको इसके द्वारा पनाईगी प्रती विम्हों के संखिया होती है varios बढहने है है तो उसका पूरा इमेज देखना है तो इसको आवासे दरपन के नियुंतम लंबाई उसका 1.50 का आधा कितना होगा तूसे डिवाइड कर देजेगा तो 0.5 मेंटर का जो है ना आपको होना चाहिए उस अवह अतना क्ले निरर का जो है हाइड कितना होना चाहिए आपको 0.75 मीटर कितना होता है तो आप लोग देख सकते हैं कि आपके पास यह प्रस्वाइड के लिए कौन सा लेंस यूज किया जाता है उत्तल आप लोगों को जो है ना मैं याद करने का बहुत ही असान जो है ना बता रहा हूं दूर कितना दो आ दोक्षर जो को अक्षर का है कितने दोक्षर से मिलने से बना हाँ और आपको जो है निकट द्रिष्टिर साय answer से मिलकर भना है तो दूर दो चे लिए जो है आपको उद्दर क्यांग्ए। दूर के लिए ड कर चार अख्षर वाला जो लेंस है उसका दो के साथ direct मों तीन के साथ क्या चार मतम्तब दूर जो है ना दौट से है दो अक्षर से मिलकर बना है तो एसे दो का जो है ना थो के साफ शोटा दरपण और बड़े के साफ बड़ा दरपण जैसे आपको याद करने का सुझधा जो दूर दृष्टी दोस्ते उसके लिए उतर दरपन उतर लेंज और जो आपको क्या है निकट दृष्टी दोस्त को दूर करने के लिए कौन सा लेंज उत्योग में लाया जाता है तो निकट दृष्टी दोस्त को आपको दूर करने के लिए विजस्त हमने देखा कि निकट के लिए निकट तीन वट का है तो तीन का क्या होगा चार दो का क्या होता है तीन तो आवतल क्या हो जागा आपको आवतल दृष्टी दोस से भी जाना जाब पर है आगे प्यों बात करते हैं हमारे पास अगला प्रस्थ्न है निकट द्रिश्टी दोस्त के लिए फिर से सोरी आपको वही सेम प्रस्थन है तो उसी को नतोदर देखी लिखा हुए था उसमें अब यहां पर जो भी ओप्सन में उसको आप लोग नतोद है मायोपिया जिसको निकट द्रिश्टी दोस्त कहते हैं निकट द्रिश्टी दोस्त के लिए अंग्रेजी में इसे मायोपिया भी पुछा जा सकता है मायोपिया को क्या बोलते हैं आपको निकट द्रिश्टी दोस्त को हाइपरमेट्रोपिया बोलते हैं तो निकट स्मपन करें देखा हुगा अभी कभी कभी कागज जलाएं होंगे वही लिंश की बारे में बात दर रहा है कि किस प्रकार के लिंशसे बनते हैं तो यह उत्तर लिंश से बनते हैं जिसको Converging Lens भी आपको बना जाता है जब आप लोग बुक के ऊपर जो है न ऐसे रखते थे तो बुक के ऊपर उसका जो है न बुक का जो वर्ड होता तो आपको बड़ा बड़ा दिखाई जेता था तो वही ऊपर है पढ़ने में कामाने वाले घ्लासेश किस परकार के लेंग से बनते हैं तो उस तर लेंग से बनते हैं जिसका उप्यों करके आप लोगों ने कामा आने वाले किरिदे सब्सक्राइब देखेगा असपष्ट देखने की नियंतम जो दुरी होती है ठीक है और असपष्ट मतलब जो हैं आपको देखना है ठीक है असपष्ट साफ साफ दिखाई देने के लिए आको 25 सेंटीमीटर के दोरी पे कोई वस्तु अस्पस्ट दिखाई जाती है 25 सेंटीमीटर आपको असपस्ट देखने की निर्थम दोरी पे सब्सक्राइब कि कि दोरी कितनी हैं तो सवस्ट आं likely किसमे माते हैं तो डायोक्तर में आखते हैं के सकती को प्लस दो डाई antis होता है तो आपको लेंस की पावर कितना दिया हुआ है अपको दो दायॉक्तर दिया हुआ है तो debler पर सिंपल सी बात है उमनों को निकालना क्या है? फोकस दोरी मतलब एफ निकालना है तो एफ बराबर सीजय क्या लिख सकते हैं? एक पटा पी भी लिख सकते हैं? अरे यह इधर जाएगा तो यह इधर जाएगा ठीक है? तो आपको देखिएगा, P ब्रापर 1 अपन एक, और इसको लिख सकते हैं, सुरी, खीक है, P ब्रापर, तो एक ब्रापर 1 अपन पी लिख दिया हमने, तो एक मतलब एक मीटर है, तो इसको हमनों किसमें एक चेंज कर लेंगे, सेंटीमीटर में, तो हैंडरेड और आपको P का व फोकल डिस्टेंस कितना हो जाएगा, आपको 50 सेंटीमीटर, ठीक है, P ब्रापर क्या होता है, 1 अपन एक होता है, ठीक है, तो हम लोगों ने देखा, कि यदि किसी ऐसे एनक, जिसके लेंज की पावर, मतलब जो है, उसका जो है, जो है, जो हम लोग फोकस दोरी कितना, हम ल पावर कितना दिया हुआ है, तो दिया हुआ है, तो इसलिए हम लोगों ने क्या रख दिया, और इस तरह से हमारा उप्टर क्या आ गया, 50 सेंटीमीटर आ गया, हमारे पास अगला प्रशन है, धूप के चसमे की पावर होती है, जो धूप का चसमा होता है, उसकी पावर आज के दो लेंस है, जिनमें एक उतल और दूसरा उतल लेंस है, एक उतल लेंस है, एक उतल लेंस है, एक उतल लेंस है, और दूसरा उतल लेंस है, और दूसरा उतल लेंस है, और दोनों की फोकस दूरी क्या है आपको, समान है, तो आपको एक का क्या होगा, आपको धनात्म होगा तो दूसरी का क्या थEO क्या हो जाएगा आपको समतल और फोकस तरह करने लगेगा मतलब plane mirror की तरह वियाइब करेगा क्योंकि एक जो है न उतल है और एक क्या है आपको उतल तो एक का जो है आपको positive दोनों का focus दूरी क्या है समान है एक का जो है जो है न पोजिटिव और दूसरे का negative और दोनों cancel out होके आपको संकंदर्पन की तरह वियाइब करने लगेगा आगे की वह बात करते हैं हमारा पास मनुसे की आख में किसी वस्तु का परतिवीम बनता है रेटीना में रेटीना में जो है आपको किसी वस्तु का परतिवीम बनता है मनुसे की आख में जो है न आपको वस्तु का परतिविम रेटीना में बनता है तो देखिएगा जैसे यह जो हमारा आख है वो कैमरा की तरह काम करता है किसके तरह काम करता है आपको कैमरा की तरह काम दाता है रेटीना पर जो है वस्तु का परतिविम बनता है जो वस्तु का रेटीन है पर इमेज बनता है वो वस्तु से क्या होता है छोटा वांगों कि वस्तु इतना बड़ा है तो वस्तु याद करने का तरीका आपको परतिपिम उसका क्या बनता है छोटा बनता है उल्टा बनता है यह आपको जो है यह आपको परतिपिम है तो आपक में बताया आपको रेटीना पर बनता है छोटा बनता है पर परतिविम्ब मनुझर। परतिविम्ब फ्रöhung मैं बनता है पर प्रतिविम्ब कूझ पर फीजा है पर भात करते हैं कि हुटा अगला है है इसी वस्तू का पुर्दिपिन की आंक कि हं गहां बनता है लेटी सी टीना पर है को द्सक्रान आ जब किसी और ज़ुक्त में आपको परणीर करता है कि इस आप परदर्शी वस्तू का रंग जो है न यह कौन सा रंग होता है जिसको क्या करता है आपको परावर्तित करता है मान लो कि यह जो मैं आपको दिखा रहा हूं आपको यह मार्कर का जो है आपको कलर कैसा दिखाई दे रहा है तो यह जो है ना इसका ब्लैक क्यों आपको कलर दिखाई दे रहा है तो आप लोग उनने सर ब् दिन आपको जो रैट मतलब जिस्से हमने खेरा लगाया है ये रेंड इस लीए दिखाई दे रहा है क्यूंकि की आपको ये जो आपको लाइट है इस से आपको लाइट न मैं तो आपको प्रकासे है वह पर आवर्टिक्षा Siya यह किसा दिखाई दे वह बन Sunny रंग के मिसरन से बनता है वो तीनो रंग is rate ए ग्रीन है और उसके साथ सथ प्लू है क्या है आपको रिड ग्रीन और लुग आपको लाल खर और नीला तरफर असके में में बनता है उसका धर बन बने दो आपको रंगेंट लिविजन जिसके जिससे आपको जो है ना रंगें टेलिविजन जो है उसका धारपुत रंग कौन कौन सा है लाल हरा और नीला ठीक है अब हम लोग हमारे पस अगला क्यिस्तर है जब लाल नीले तथा फरेर रंग का परकास का एक पुन्ठ जो है आपको एक अस्थान पर पढ़ता है तो परकास का रंग कैसा हो जाता है सफेद बोजाता है ठीक है ये जो है ना लाल खरा और नीला जिसको हम लोग प्राथमिक रंग के नाम से भी प्राइमरी कलर बोलते हैं क्या बोलते हैं लाल खरा और नीला ये आपको प्राथमिक रंग है इसको प्राइमरी कलर की कहा जाता है ठीक है लाल खरा और नीला आपको एक हिए। आपके पास question कि लाल, खर्ण और हम लोगों ने कहा देखा था नीला, इसमें आपको पीला यह प्रात्मिक रंग है, यह काला आपको प्रात्मिक रंग नहीं है, ठीक है, आगे देखते. हमारे पास सुरे के परकास में रंगों की संख्या आगे की परपिनियूव करते हैं आप देखिए हमारे पास दोओर ने थोड़े दिर पहले ही बताया था कि जब स्वेत परकास को जो आपको सुरे का परकास होता है जिसकô हम लोग स्वेट प्रकास के नाम से भी जानते हैं, जब प्रिज्म के थूरू उस light को पास कराते हैं, तो आपको ये साथ रंग में परकास का light वी भक्त हो जाता है, पैजानिंग हाप पिनाला में, जिसे हम लोग बकास का और बढ़न भी छेफन कहते हैं, खिक है, तो आगे की तो हम लोग बार करते हैं, निम्र रंगों में विसम को पहजा नहीं है, तो सिंपल सी बात है, खरा, लाल और बिला, ये जो हैं आपको, विव्योर जब लिखते हैं आप, जब बैजानी हर पिनाला ये जो हैं आपको, इसमें भूरा देखने को नहीं मिलता है, इसलिए आपको बूरा जो हैं आपको इन सब में क्या है, आपको अलग है, इन सब में आपको डिफ्रेंट है, तो सही उत्तर क्या बजाएगा, भूरा, खिक हैं, हमारे पास आज इतना ही खिक है, मिलते हैं, सबी पर्टुगी परिक्षा में भाग लेना चाहते हैं और इन सबी परिक्षाओं की त्यारे कर रहे हैं धन्यवाद